साथियों, बीएड में एडमिशन के लिए पांचवी काउंसलिंग की प्रक्रिया चल रही है और आप सभी जो है स्पॉट काउंसलिंग का इंतज़ार अभी से ही कर रहे थे और आप सभी को उम्मीद था कि इस बार स्पॉट काउंसलिंग आपको देखने को मिलेगा अगर पांचवी काउंसलिंग के बाद सीटें खाली रह जाती है तो। और बहुत ज़्यादा सीटें खाली रहने की भी संभावना थी, लेकिन अभी आपने थोड़ी देर पहले एक नोटिस देखा होगा कि एलएन ने क्या किया है कि एक नई नोटिस जो है जारी कर दिया है और जो बीएड में एडमिशन के लिए यानी कि पाँचवीं काउंसलिंग की जो आज अंतिम तिथि थी एडमिशन का, उसे अब बढ़ा के आगे जो है बढ़ा दिया गया है। तो अब इस वजह से आपके स्पॉट एडमिशन होने की संभावनाएँ जो अब कम हो रही है। क्यों कम हो रही है, क्या रीज़न है, क्या क्या हो सकता है, हम इसके ऊपर इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप अभी तक इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं। साथियों, आपको पता है कि बीएड में एडमिशन के लिए अब तक चार काउंसलिंग कंप्लीट हो चुकी है और यह आपकी पाँचवीं काउंसलिंग है। आपने देखा होगा कि जो चार काउंसलिंग था, जो डेट आया था उस डेट से एक दिन भी आगे कोई भी डेट चार काउंसलिंग में नहीं बढ़ाया गया था, ये आपको भी पता होगा। चाहे वह सीटें फुल हो या ना हो, उसमें जब भी देखेंगे तो जो भी डेट था वही डेट था, उसमें कोई भी डेट आगे पीछे नहीं किया गया था। लेकिन जो पांचवी काउंसलिंग है, जिसको स्पेशल काउंसलिंग कहा जाता है, जिसको सेंट्रलाइज काउंसलिंग कहा गया है, इसमें जब डेट था आपका एडमिशन का, वह डेट आप एडमिशन का देख सकते हैं कि जब कॉलेज अलॉटमेंट हुआ चौबीस सितंबर को, तो यहाँ पे चार दिन का समय दिया गया है, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस और अट्ठाईस को दिया गया, यानी कि चार दिन का समय दिया गया स्टूडेंट के लिए। चार दिन का समय हालांकि स्टूडेंट के लिए ठीक ठाक था, लेकिन यहाँ पे एक डीडी का जो डिमांड किया गया, यह पैटर्न को देखते हुए यह समय स्टूडेंट के लिए थोड़ा सा मुश्किल हुआ और कहीं ना कहीं बारिश भी इसी बीच में आ गई, तो इस वजह से स्टूडेंट को थोड़ा सा परेशान हुआ। लेकिन यहाँ पे जब एलएन ने नोटिस निकाला तो एलएन को नोटिस निकालते वक्त ये भी ध्यान होना चाहिए कि हम जो नोटिस निकाल रहे हैं उसमें कुछ दिक्कतें आएगी। जैसे कि उनका कहना है, नोटिस जब आप देखेंगे तो उनका कहना है कि अट्ठाईस को क्या है ना कि अट्ठाईस को जो शनिवार है, यानी कि चौथा शनिवार है मंथ का, और इस वजह से जो है बैंक बंद रहेगा। जाहिर सी बात है, ठीक है, सभी को पता है कि चौथे शनिवार को बैंक बंद रहती है। तो जब चौथे शनिवार को बैंक बंद रहती है तो आपको ये चीज़ें पहले सोचनी चाहिए ना। अगर यही चीज़ अगर आप एक स्टूडेंट के ऊपर लागू करते हैं कि मान लीजिए कि कोई स्टूडेंट फर्स्ट टाइम में जब फॉर्म को फिलअप किया उसको नॉलेज नहीं था, अगर उसने गलती कर दिया और कॉलेज चॉइस किया, मान लीजिए उसको कॉलेज मिल गया, एडमिशन लेने भी गया, गलती स्टूडेंट की नहीं है, कॉलेज ने एक्स्ट्रा पैसा लिया, अब उस स्टूडेंट की क्या गलती जो उस कॉलेज में एडमिशन नहीं ले पाया, या कॉलेज उसको पसंद नहीं आया तो वह एडमिशन नहीं ले पाया, जो आपने उसको दोबारा मौका नहीं देने दिया, यानी कि जब आपने पांचवी काउंसलिंग लिया तो उसमें आपने उस स्टूडेंट को मौका नहीं दिया जिसे कि फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ काउंसलिंग में कॉलेज मिल गया था।
यानी कि आपने क्या कहा कि या स्टूडेंट की गलती है, स्टूडेंट ने गलती किया है तो स्टूडेंट अपना समझेगा, एक साल स्टूडेंट का बर्बाद होगा। ठीक है, मान लेते हैं कि उसने गलती किया है, तो आपने भी तो गलती किया था। आपने यह गलती किया था कि आपने जब डेट यहाँ पे 25 से 28 तक निकाला था तो आप पहले ही क्यों नहीं उस डेट को आप 25 से 30 तक कर दिए या 2 तक कर लेते, कोई स्टूडेंट आपके ऊपर सवाल नहीं उठाता। तो आपको जब मन करे आप जो है नियम बदल सकते हैं। यानी अगर स्टूडेंट से एक गलती क्या हो गया तो स्टूडेंट को मौका नहीं मिलेगा, ये कहीं का इंसाफ नहीं है। हाँ मानते ठीक है स्टूडेंट से गलती हो गया तो आप जब पांचवी काउंसलिंग का चॉइस कर रहे थे तो वैसे स्टूडेंट को आपने पांचवी काउंसलिंग में अलाउ क्यों नहीं किया? ये गलती सबसे होती है, आप उसको दूसरा मौका देते, क्योंकि आपसे छिपा हुआ नहीं। आपने डीडी का प्रोग्राम क्यों लाया? आपने डीडी का प्रोग्राम इसलिए लाया क्योंकि आपको पता था कि कॉलेज में एक्स्ट्रा पैसा लिया जा रहा है, लेकिन आप उस बच्चों के ऊपर ध्यान नहीं दिए कि जो कॉलेज में एक्स्ट्रा पैसा मांगने की वजह से अपना एडमिशन नहीं करा पाया। उस बच्चे के पास पैसा नहीं था कि जो ढाई ढाई लाख रुपए, तीन तीन लाख रुपए कॉलेज को दे सके और इस वजह से उसका एडमिशन नहीं हो पाया। तो क्या उसकी गलती थी? आपकी बनाई हुई सिस्टम थी, आपने यह सिस्टम पहले बनाया होता। अगर आपने सिस्टम यह बाद में ही बनाया कोई दिक्कत नहीं है, तो आपने उन बच्चों के बारे में क्यों नहीं सोचा कि जिन्हें कॉलेज मिलने की वजह से, कॉलेज में एक्स्ट्रा फी लेने की वजह से उनका जो है एडमिशन नहीं हो पाया, उन्हें पाँचवीं काउंसलिंग में क्यों नहीं मौका दिया? आपको देना चाहिए। जब पाँचवीं काउंसलिंग का डेट आपने निकाला तो 25 से 28 निकाला, तो आपको भी पता होगा कि आप डेट ऐसे तो नहीं आप कुछ भी निकाल दीजिएगा, आपको भी पता है कि शनिवार को बैंक बंद रहती है, डीडी नहीं बन पाएगा, तो आप वही डेट 25 से 30 तक कर लेते, पहले 2 तक कर लेते, कोई स्टूडेंट सवाल नहीं करता। लेकिन जब एक स्टूडेंट को यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा था कि भाई सीटें अब खाली रहने की उम्मीद थी, तो ऐसी स्थिति में आप आके नोटिस चिपका देते हैं कि अब जो है नोटिस है उसमें बदलाव हो जाता है, अब जो है एडमिशन जो आपका 30 तक होगा। तो मतलब आपको जो मन करेगा, आपकी गलती है, आप सोच के नहीं बनाएंगे कि आपको आगे क्या करना है, कौन सा दिन एडमिशन लेना है नहीं लेना है। आपसे गलती होगी तो सब कुछ माफ़ है, स्टूडेंट से गलती होगा तो उसके लिए कोई नहीं, उसका साल बर्बाद होगा। अब वह स्टूडेंट क्या करेगा जिसका साल बर्बाद होने वाला है, और वह आपकी सिस्टम की वजह से। ऐसा नहीं कि सभी जो यूनिवर्सिटी, सभी जो छात्र हैं जिनको कॉलेज ही मिला था, ठीक है, और वो आप एडमिशन नहीं लिया था पसंद की वजह से। बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जिनको कॉलेज मिला था लेकिन उस कॉलेज में बहुत एक्स्ट्रा पैसा मांगा जा रहा था, तो वैसी स्थिति में वह स्टूडेंट क्या करता? आपके पास कंप्लेन भी किया, आपने खैर सुनवाई भी किया, आप पांचवी काउंसलिंग स्पेशल काउंसलिंग लेके आए, पैसों पे ब्रेक लगाए, डीडी का इस्तेमाल किया, ठीक है, हमें इससे दिक्कत नहीं है और ना ही किसी स्टूडेंट को इससे दिक्कत है कि आपकी पांचवी काउंसलिंग को आपने 30 तक क्यों बढ़ाया। होना भी चाहिए क्योंकि डीडी बनाने में दिक्कत आ रही थी, बैंक वाले नहीं सुन रहे थे। ये सब आपको जब के नियम बनाने से पहले नियमों को समझा जाता है, सोचा जाता है कि इसके क्या-क्या रिएक्शन हो सकते हैं, क्या-क्या प्रभाव हो सकता है, तो उसको ध्यान रखते हुए कोई नियम बनाया जाता है, ठीक है। वही गलती अगर एक स्टूडेंट से हो जाता है, कॉलेज मिला था, एडमिशन नहीं लिया, तो क्या उसका एक साल बर्बाद हो जाएगा? उसको कम से कम पांचवी काउंसलिंग में आपने मौका क्यों नहीं दिया? आपको पांचवी काउंसलिंग में कम से कम उस बच्चे को मौका देना चाहिए। खैर आपने नहीं दिया तो यहाँ पे बच्चे स्पॉट के एडमिशन का इंतजार कर रहे थे, आपसे उम्मीद कर रहे थे, आपसे गुहार लगा रहे थे कि कम से कम एक स्पॉट एडमिशन ले लिया जाए ताकि हमारा जो है साल बच जाए। लेकिन आपने जब नियम बनाया, वहीं पर नियम में कहीं ना कहीं आपसे चूक हुई, जो पांचवी काउंसलिंग में आपने इन बच्चों को मौका नहीं दिया। और यह कह के मौका नहीं दिया क्योंकि हमने पहले कहा था कि बाद में आपको कोई कॉलेज अलॉट नहीं होगा, और वह बच्चे समझ नहीं पाए क्योंकि बच्चे नए थे, उनको इन सब चीज़ों की जानकारी नहीं थी, इसलिए उनसे गलतियाँ हो गया। और आप भी तो गलतियाँ कर रहे हैं, मतलब आपकी गलतियाँ गलतियाँ नहीं है, आपके बनाए गए रूल के माध्यम से बच्चों की जो भविष्य बर्बाद हो रही है, एक साल बर्बाद हो रहा है, तो वो आपको नहीं दिखता है। आपको जब मन करे डेट एक्सटेंड कर देंगे, मतलब नोटिस निकाल के कर देना है। सब नियम, जब आप नियम एक ही नियम बनाए तो क्यों नहीं नियम आप वही बनाए कि 25 से 28 तक एडमिशन होगा? आप क्यों इस डेट को आगे बढ़ाएं? आपको 25 से 28 तक लेना चाहिए था, जिसका होता होता। सभी बच्चे आपके लिए समान है ना। तो कुछ बच्चों का दर्द आपको नजर आ रहा है कि उसको डीडी बनाने में दिक्कत हो रही है, उसको एडमिशन लेने में दिक्कत हो रही है, वेरिफिकेशन में दिक्कत हो रही है, और उन बच्चों का कोई सुनने वाला नहीं है जिसका एक साल बर्बाद होने वाला है। मतलब ये तो मनमौजी वाली बात हो गई। कम से कम अभी भी समय है कि उन बच्चों के लिए कम से कम सोचा जाए। सीटें कुछ ना कुछ खाली तो रहेगी ही, आप ये हम लोग को भी पता है, चाहे वह हज़ार सीटें खाली हो या पाँच सौ सीटें खाली हो, वह कहीं ना कहीं होगी। अगर आपके मन में उतनी ही मतलब उन बच्चों के प्रति प्रेरणा होगा, यानी कि उन बच्चों का भविष्य की चिंता होगी, तो अगर पाँच सौ या एक हज़ार सीटें बचती है तो आप स्पॉट काउंसलिंग कराएं या ना कराएं, आप छठी मेरिट लिस्ट निकालें और छठी मेरिट लिस्ट में आप उन बच्चों को शामिल करें जिन्हें कॉलेज तो मिला था लेकिन कॉलेज जो है एक्स्ट्रा पैसा लिया था। आप स्पॉट कराओ या ना कराओ उससे मतलब नहीं है बच्चों को, बच्चों का सिर्फ एडमिशन होना चाहिए। आप छठी काउंसलिंग करा लो, कोई दिक्कत नहीं है। सीटें अगर बचेगी 500 या 1000 सीटें बचेगी, तो अगर आप कम से कम बच्चे के भविष्य के बारे में सोचते हैं तो क्या कीजिए, कम से कम उन बच्चों को मौका दे दिया जाए जो कि मतलब अब क्या कहें, इतने रो रहे हैं ना, इतने बच्चों के कॉल आ रहे हैं मेरे पास कि सर मेरा एक साल बर्बाद हो गया, अब हम कहीं का नहीं रहे। इतने बच्चे रो रहे हैं और इतने बच्चे मैसेज कर रहे हैं कंटिन्यू, शायद आप लोग किसी बच्चे का दर्द को समझ नहीं पाएंगे। तो कम से कम आप उन्हीं बच्चों को मौका दीजिए, सभी को तो आपने मौका दे दिया, सभी को विकल्प भी दे दिया आपने चूज करने का, तो उनको भी एक मौका दीजिए। अगर 500 सीटें बचती हैं, 1000 सीटें बचती हैं, तो पहली प्रायोरिटी आप उन बच्चों को दीजिए जिनके आपके बनाए गए नियमों के आधार पर आपका उसका एडमिशन नहीं हुआ, क्योंकि कॉलेज तो उसका आपने दे दिया, आपका नियम सही था, क्योंकि उसको दोबारा आप कॉलेज नहीं देंगे। लेकिन क्या करेगा, 3 लाख रुपए उसके पास नहीं था, आप 1.5 लाख का बात किए थे, वह 1.5 लाख का मान के एडमिशन लेने गया था, कॉलेज 2 लाख, 2.5 लाख, 3 लाख डिमांड किया, अब क्या करेगा बच्चा? तो वैसी स्थिति में कम से कम उनकी बात को सुनिए और आप लोग रुकिए नहीं। अगर आप लोग चाहते हैं कि आपके साथ न्याय हो, आप लोग लगातार मेल करते रहिए, स्पॉट एडमिशन के लिए लगातार मेल करते रहिए और उसमें आप इस बात को दर्शाइए कि आपने जो हमें कॉलेज अलॉट किया था, ठीक है, आपने मौका दिया था, हमारी गलती थी कि हमने गलत चॉइस किया था, लेकिन जब कॉलेज मिला तो कॉलेज वाले इतना पैसे मांग रहे थे कि हम कहाँ से दे पाए। जब आपने इस नियम को बदल दिया तो कम से कम फिर से मौका तो देना चाहिए ना। कहीं ना कहीं आपसे भी चूक हुई है, पांचवी काउंसलिंग में संशोधन करके आपको भी मौका देना चाहिए था। जब आप डेट के ऊपर संशोधन कर सकते हैं, यानी कि जो आपका डेट है आप उसको बदल सकते हैं, तो क्या फिर आप एक अलाउ नहीं कर सकते हैं? उस नोटिस में आप संशोधन नहीं कर सकते हैं कि फिर से उन बच्चों को भी अलाउ किया जाए? ठीक है, क्योंकि आप लोग चाहते ही नहीं है कि जो गरीब बच्चे हैं, जो मान लेते गलती हो गया हो गया, गलती इंसान से ही होती है, तो इसका मतलब नहीं कि पूरी प्रक्रिया में ही आप उसको बाहर कर दें, उसका एक साल बर्बाद कर दें। तो वैसे नियम से तो आप, आप भी जो यहाँ पे कर रहे हैं, बार बार नोटिस डाल रहे हैं, ये भी तो गलत है। आप उसको बदल नहीं कर सकते हैं। आपने पहले नोटिस जो निकाला उसी के आधार पर चलिए आप, आप स्पेशल काउंसलिंग के लिए भी जो नोटिस निकाला उसमें भी आप वहाँ पर भी नहीं डाले हैं। जब आपने नियम बनाया तो आपने वहाँ भी नहीं डाला है कि इसमें बदलाव हो सकता है, आपने वहाँ डाला है क्या? नहीं डाला है। तो ये चीज़ आपको वहाँ डालना चाहिए था। अब आप लोग क्या सोचते हैं, क्या आपका भविष्य बर्बाद होगा? अब तो आने वाला एक आध दो दिन के बाद ही पता चलेगा कि कितनी सीटों पे एडमिशन हुई है, तब आगे की प्रोसेस पता चलेगी। हम आपके साथ हैं, जो भी प्रोसेस हमसे हो सकता है हम आपके लिए आगे रहेंगे। ठीक है, पहले भी थे और अब भी हैं, आगे रहेंगे। और आप सभी भी आगे आइए, अधिक से अधिक मेल कीजिए ताकि आप सभी को न्याय मिल सके। आप सभी को मौका मिलना चाहिए, चाहे पाँच सौ सीटें बच्चे या हज़ार सीटें बच्चे, कम से कम आप सभी को मौका मिलना चाहिए। तो उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है उसे ज्वाइन कीजिएगा ताकि आगे की अपडेट के साथ हम लोग मिलते रहें। फिर से वीडियो बनाएंगे, रुकने वाले नहीं है, ध्यान रखिएगा।